नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है WNNERS Institute के YouTube platform पर। आप सभी का मैं उन्नति जैन इस 10 मिनट के शो में बेहद तहे दिल से स्वागत करती हूं। उम्मीद करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आगे आने वाली परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। आप सभी का स्वागत है इस 10 मिनट शो में, जिसमें आगे आने वाले सफर में हम 10 मिनटों में हाल ही में चर्चा चल, में चल रहे सारे विषयों के बारे में चर्चा करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हर एक मुख में, हर एक भारतीय के बीच में यह चर्चा है कि आखिरकार paytm के साथ हुआ क्या है। हर एक छोटी-छोटी दुकानों में, बड़े-बड़े मॉलों में लगातार सुनने को मिलता था paytm karo, लेकिन अब ये ध्वनि क्या सुनी जाएगी क्या नहीं सुनी जाएगी, अब आगे क्या होगा, मेरे मोबाइल में तो paytm है, Wallet में बहुत सारे पैसे पड़े हुए हैं, मेरे पास तो डेबिट कार्ड भी आ चुका है paytm का, अब मेरा क्या होगा। तो उन सभी शंकाओं का आज पूर्णतः विराम होने वाला है। उन सभी शंकाओं पर आज हम विराम लगा देंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे आखिरकार ये paytm विवाद है क्या, क्या कैसी इसकी चर्चा है, कौन सा नियम है rbi का जिसके तहत इस पर चर्चा की गई है। आप जैसा स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, लगातार न्यूज़पेपर पर इस खबर को दिखाया गया है कि यूज करते हैं paytm तो FASTag से लेकर Wallet तक अब नहीं मिलेगी सर्विस। rbi ने बड़ा एक्शन दिया है। 1 मार्च 2024 से ऐप पर मिलने वाली कई बैंकिंग सर्विसों पर रोक लगा दी जाएगी। इसके तहत सारा जितना भी प्रोसीजर होगा उन सारी चीजों के बारे में हम 10 मिनट में व्यवस्थित रूप से चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें कि rbi ने ऐसे कौन-कौन से एक्शंस लिए हैं, इसके तहत ये भी आपको जानकारी मिल जाएगी। आप देख पा रहे हैं कि rbi ने हाल ही में एक्स प्लेटफॉर्म पर, एक्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर against action against Paytm bank under banking regulation act 1949 के तहत क्या प्रक्रिया अपनाई है, इसके बारे में भी हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझने वाले हैं। लेकिन इस चर्चा को करने से पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि आखिरकार paytm bank या फिर paytm जो प्लेटफॉर्म है वो है क्या, वह कब आया, कैसे आया। तो पहले ये समझते हैं कि आपके लिए इससे संबंधित क्या जानकारी लेना पहले जरूरी है। 2019 में paytm लॉन्च हुआ, जिसके तहत आप मोबाइल बैंकिंग सुविधा को दो बहुत अच्छे से कर सकते हो। 2009 में paytm लॉन्च की खबर आती है। paytm जब 2012 में आया तो paytm गेटवे की सुविधा भी देने लगा और 2014 से paytm में Wallet की भी सुविधा आ गई, जिसके तहत आप अपनी इस एप्लीकेशन पे अपने Wallet में paytm सर्विस की जितने भी पैसे हैं उसको भी रख सकते हो। 2015 में क्यूआर कोड भी लॉन्च हो गया, जिसके तहत आप क्यूआर कोड के माध्यम से मोबाइल बैंकिंग कर सकते हो, मनी ट्रांसफर कर सकते हो आराम से। हर एक व्यक्ति के बीच में ये बड़ा ही चर्चा में आ गया paytm. लेकिन आपको पता है 2016 में नोटबंदी हुई और नोटबंदी के बाद से डिजिटल मार्केट एक बहुत अच्छा बूम करके आया और डिजिटल मार्केट के अंतर्गत paytm ने भी इस पूरे मौके का फायदा उठाया और 2017 में 2017 में paytm सर्विस के द्वारा लागू किया गया या फिर लॉन्च किया गया paytm payment bank. जो ये मुद्दा आया है 31 जनवरी को, ये पूरा मुद्दा किससे संबंधित है? वास्तव में ये paytm payment bank FASTag launch इसी से संबंधित है कि क्या कैसा मुद्दा है और क्या व्यवस्था है। ठीक है, 2019 की बात करें तो paytm के द्वारा साउंड बॉक्स लॉन्च किया गया, अर्थात paytm ने ऑफलाइन मर्चेंट की सुविधा भी देनी शुरू कर दी। 2020 से ऑल इन वन पीजी और क्यूआर कोड यानी कि पेमेंट गेटवे और क्यूआर कोड को ऑनलाइन मर्चेंट में मिला दिया गया। ये भी आपको ध्यान में रखना होगा कि ये जितनी भी व्यवस्था थी उसके दाता कौन है, तो 1997 में कम्युनिकेशन लिमिटेड बनी थी, उससे अंतर्गत यह पूरा का पूरा आता है। वन सेवन भी इसको जाना जाता है, वन सेवन कम्युनिकेशन लिमिटेड, जिसका शॉर्ट फॉर्म है OCL, one communication one seven communication limited. Paytm bank limited की स्थापना इसके अंतर्गत की गई है। ये पूरा वन सेवन है, वन सेवन है और इसी के अंतर्गत paytm payment bank लिमिटेड की स्थापना 2020 में की गई, पीपीबीएल के नाम से ये चर्चा में था। इसके अंतर्गत paytm ने क्या-क्या सुविधाएं दी अपने जितने भी उपयोगकर्ता हैं उनको, तो paytm के द्वारा इसमें Wallet की सुविधा, सेविंग और करंट अकाउंट की सुविधा, FASTag की सुविधा और यूपीआई की सुविधा भी दी जाने लगी थी। अर्थात एक ऐसा बैंक या बैंकिंग के अंतर्गत जितनी भी सुविधाएं दी जाती हैं, paytm ने इन सुविधाओं को paytm payment bank के तहत देना शुरू कर दिया। मुझे लगता है, मुझे पता भी है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, कई लोगों के पास paytm का डेबिट कार्ड भी आ गया होगा, कई लोगों ने अपनी गाड़ियों में FASTag paytm के थ्रू भी लगवाया होगा और कई लोगों के पास paytm का Wallet भी होगा। उनके मन में बहुत सारी शंकाएं हैं, अब मेरा क्या होगा। चिंता नहीं करो, धीरे धीरे आगे समझते हैं कि आगे क्या प्रोसीजर है और क्यों इसे बंद कर दिया गया है। देखना जरा, RBI द्वारा ये एक्शन क्यों लिया गया, सबसे बड़ा प्रश्न ये है। RBI ने ये जो एक्शन लिया है एक रात में नहीं लिया है। RBI ने 11 मार्च 2022 को paytm के लिए एक व्यवस्थित रूप से नोटिस जारी किया था और नोटिस में यह बहुत अच्छे से बोला गया था कि paytm payment bank कोई भी नए ग्राहक 11 मार्च 2022 से अब नहीं जोड़ सकेगा। तो 11 मार्च 2022 से paytm payment bank में कोई भी नया उपयोगकर्ता नहीं जुड़ा। RBI ने इससे संबंधित पूरी तरह से 2022 में paytm को आदेश दिया कि जितने भी IT team के तुम्हारे सर्विस सिस्टम है उनकी व्यवस्थित जांच जानकारी कराओ, उनकी व्यवस्थित जांच कराइए और नए कस्टमर को जोड़ना बंद कर दीजिए। ये जितने भी आदेश RBI के द्वारा लगाए गए वो किस अधिनियम के तहत लगाए गए, तो RBI का act, banking regulation act 1949 section 35 A के तहत ये पूरे जितनी भी जांच है, रिपोर्ट है, उसको तैयार करने को बोला गया। आखिरकार ये जितनी भी जांच हुई वो हुई क्यों, सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है। तो प्रश्न का उत्तर ये है कि paytm payment bank की ऑडिट रिपोर्ट और कंप्लाइजेशन वैलिडेशन रिपोर्ट के बाद यह खुलासा हुआ है कि बैंक द्वारा कई नियमों का उल्लंघन किया गया। कई तरह के नियमों के उल्लंघन के कारण यह रोक RBI के द्वारा लगाई गई है और भी इसके अलावा कई खामियां देखने को मिली हैं। भविष्य में बैंक के खिलाफ और भी आपको जो खामियां हैं वो देखने को मिलेगी, जांच देखने को मिलेगी। अब भाई साहब RBI ने paytm payment bank को क्या आदेश दिया है, तो 29 फरवरी 2022 के बाद paytm बैंक में किसी भी तरीके की राशि जमा नहीं की जा सकती है, इस पर रोक लगी। आप यूपीआई यूज कर सकते हो तो टेंशन ना लेने का, ठीक है। साथ ही साथ Wallet, प्रीपेड सेवाएं, बैंकिंग खाते, कई लोगों के बैंक के अकाउंट ही है, कई लोगों ने तो पेमेंट पे, paytm से सोना ही खरीद लिया है, तो वो अब नहीं कर पाओगे। FASTag सुविधाएं और दूसरी सेवाओं में अब पैसा नहीं डाला जा सकता है। कैशबैक, ब्याज और कुछ पैसे आने वाले अगर हैं तो 29 फरवरी के बाद भी वो आ सकते हैं, आप ले सकते हो, पर नई सुविधाएं आप इसमें नहीं ले सकते हो। paytm payment bank से पैसे अब नहीं भेजे जाएंगे, याद रखना, पेमेंट बैंक से पैसे नहीं भेजे जाएंगे, यूपीआई का प्रयोग कर सकते हो। लेकिन यूपीआई में भी कई तरह की इसमें बाधाएं लगाई गई हैं RBI के द्वारा। अब आगे आने वाले टाइम पे हमें ये देखना होगा कि आखिरकार अब paytm payment bank अपनी रिपोर्ट्स को RBI के सामने रखता है और आगे क्या कदम उठाएगा, इससे संबंधित भी बहुत अच्छे से हमें जानना आगे के चरणों में देखना जरूरी है। तो उम्मीद है आपको paytm payment bank के बारे में जितना भी मुद्दा है, चर्चा का विषय है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और जितने भी भारतीयों के दिमाग में शंकाएं थीं वो शंकाएं भी अब दूर हो चुकी होंगी। इसी के साथ अगर आप लोग WNNERS Institute के बाकी प्लेटफॉर्म से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, कमेंट में बताइए क्या अब आपको समझ में आया, क्या आपने इस खबर के पहले ही paytm को अपने मोबाइल से उड़ा तो नहीं दिया था? जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसा लगा, 10 मिनट्स शो आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, जरूर बताइए। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।